नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, उम्र के साथ साथ घुटने घिसने लगे हैं, घुटनों में टक टक की आवाज़ आती है, बैठ जाते हो तो उठ नहीं पाते। इन सभी के लिए अचूक और कारगर देशी उपाय आइए आज हम सभी जानते हैं। घुटनों का दर्द आज के बदलते परिवेश में खान पान में भी कुछ न कुछ बदलाव आ रहा है, क्योंकि आज वो पुराने ज़माने के बिना मिलावटी शुद्ध खाद्य सामग्री नहीं रही है। यही कारण है कि आज के इस आधुनिक और वैज्ञानिक युग में भी बीमारियों का अंबार खड़ा है। इसमें से एक है घुटने का दर्द। हमने कई बार अपने बड़े बुजुर्गों को घुटने के दर्द से तड़पते हुए देखा होगा। दिन रात दवाई खाने से भी उन्हें कोई आराम नहीं मिलता है, चलने फिरने में बहुत परेशानी होती है और साथ ही घुटनों को मोड़ने में, उठने बैठने में भी दिक्कत आती है। कभी-कभी उन्हें इतना ज़्यादा दर्द होता है कि वो ठीक ढंग से सो भी नहीं पाते और उनके घुटनों में सूजन तक भी आ जाती है। उम्र के साथ साथ घुटने घिसने लगे हैं, घुटनों में टक टक की आवाज़ आ रही है, बैठ जाते हो तो उठने को दिल नहीं करता है, क्योंकि उम्र के साथ हड्डियों की बीमारियां भी बढ़ जाती हैं। आज हम घुटनों के दर्द के ऐसे कारगर उपाय बता रहे हैं आपको जो बहुत असरकारक है। अगर इनको अपना लिया तो बुढ़ापे तक किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आप सही से चल फिर पाएंगे हर उम्र के पड़ाव तक। आइए जानते हैं इसी बारे में आज हम सभी। सबसे पहले तो हर सिंगार एक पौधा है जिसके सफ़ेद रंग के फूल होते हैं। ये फूल रात को खिलकर सुबह गिर जाते हैं। इस पौधे के छः से सात पत्तों को सिलबट्टे पर पीसकर इसकी चटनी बना लें और एक गिलास पानी में उबालें। उबलते उबलते जब यह आधा रह जाए तो इसको गुनगुना करके प्रतिदिन खाली पेट पिएं। ऐसा करने से आपके शरीर और जोड़ों के दर्द से आपको मुक्ति मिलेगी। इस औषधि के साथ कोई अन्य दवा नहीं लेनी है। यह उपाय सबसे ज़्यादा कारगर और सफल है। कनेर के पत्तों को उबालकर उसके पत्तों की चटनी बना लें और तिल के तेल में मिलाकर घुटनों पर मालिश करें। ऐसा करने से आपको दर्द से मुक्ति मिलेगी। आपके घुटनों में दर्द रहता है तो रोज रात को दो चम्मच मेथी को एक गिलास पानी में भिगो कर रख दें और प्रातःकाल खाली पेट मेथी को चबा चबा करके खाने से और मेथी का पानी पीने से आपको कभी भी घुटनों का दर्द नहीं होगा। एक गिलास दूध में चार से पाँच लहसुन की कलियां डालकर अच्छी तरह से उबाल लें और गुनगुना पानी पीने से भी घुटनों के दर्द में आराम मिलता है। यानी कि गर्म दूध में लहसुन की कलियां उबाल करके आप खा लें और पी लें। इसके अलावा आप अगर गुनगुना पानी पीते हैं तो भी आपको राहत मिलेगी। हर रोज़ आधा कच्चा नारियल खाने से बुढ़ापे में भी कभी भी आपको घुटनों के दर्द से परेशान नहीं होना पड़ेगा। पाँच अखरोट प्रतिदिन खाली पेट खाने से आपके घुटनों में कभी भी कष्ट नहीं होगा। रोज रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में हल्दी डालकर पीने से आपको हड्डियों में दर्द की समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। एक दाल के दाने के बराबर थोड़ा सा चूना जो आप पान में लगा करके खाते हैं, उसको दही में या पानी में मिलाकर पीने से आपको हड्डियों में कभी भी दर्द नहीं होगा। चूने के पानी को हमेशा सीधे बैठ कर के ही पिएं, इससे आपको जल्दी आराम होगा। यह औषधि सिर्फ एक महीने पीने से ही शरीर की किसी भी हड्डी में दर्द हो तो वह जल्दी ही ठीक हो जाएगा। सुबह और शाम को भद्र आसन करने से आपको लाभ मिलेगा। हड्डियों के दर्द से बचने के लिए आप अपने भोजन में 25 परसेंट और सब्जियों को शामिल करेंगे तो आपको कभी भी हड्डियों के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। नारियल, सेब, संतरे, मौसमी, केले, नाशपाती, तरबूज और खरबूजे इत्यादि फलों का सेवन हर रोज जरूर करें। गोभी, सोयाबीन, हीरा, पत्तेदार सब्जियों के साथ खीरे, ककड़ी, गाजर और मेथी को अवश्य शामिल करें। दूध और दूध से बनी चीज़ें भरपूर मात्रा में खाएं और कच्चा पनीर भी भोजन में शामिल करें। ऐसा करने से आपके जोड़ों में दर्द कभी नहीं आएगा। मोटा अनाज, मकई, बाजरा, चोकर वाले आटे की रोटियों का ज़रूर उपयोग करें, क्योंकि इनमें वो सभी तत्व होते हैं जो आपकी हड्डियों और जोड़ों के दर्द से मुक्ति दिलाते हैं आपको। अगर अत्यधिक सर्दी की वजह से आपके दादा या दादी के घुटनों में बहुत अधिक पीड़ा है तो सरसों के तेल में लहसुन और अजवाइन को पकाएं और फिर जब यह तेल गुनगुना हो जाए तो घुटनों पर मालिश करें, उनका दर्द छूमंतर हो जाएगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।